नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, हमारे जो winter flower है उसमें हैवी क्वांटिटी में फ्लावर चाहिए तो उसकी पिंचिंग करना बहुत ज़रूरी है। जब प्लांट छोटे रहते हैं तो दो या तीन बार आप पिंचिंग कर दोगे तो आपका प्लांट बहुत बुशी बन जाएगा और नई नई ब्रांच निकलेगी तो फ्लावर भी हैवी क्वांटिटी में करेंगे। दोस्तों, आज मैंने कई सारे विंटर के प्लांट है उसको पिंचिंग किया है। दोस्तों, जब भी आप पिंचिंग करते हैं तो उसमें ये जो पिंचिंग करने के बाद छोटी छोटी डाली निकलती है तो दो तीन इंच की है तो उसे आप फिर से ग्रो कर लेंगे तो आसानी से ये ग्रो हो जाएगा। पिंचिंग के साथ साथ आपका एक नया प्लांट भी आपके पास तैयार हो जाएगा। मैंने भी इसी तरह पिंचिंग करके जो भी उसमें दो तीन इंच लंबी डाली निकलती है उसको मैं ग्रो करती रहती हूँ, तो उससे भी मैं बहुत सारे प्लांट मेरे बन जाते हैं। तो इस तरह नए नए प्लांट बनाते रहेंगे तो आपको ज़्यादा ख़रीदारी भी नहीं करनी पड़ेगी और आपके पास विंटर के प्लांट भी ज़्यादा बन जाएंगे। दोस्तों, जब भी आप खाद डालते हो, लिक्विड खाद हो या मैनुअली खाद हो, प्लांट को अच्छी तरह गोड़ाई करना ज़रूरी है, क्योंकि गोड़ाई करने से उसको नीचे की रूट तक ये खाना मिलेगा और दूसरा ये गोड़ाई करने से रूट को हवा भी मिलती है और हवा मिलेगी, खाना मिलेगा तो रूट हमारे अच्छी तरह ग्रो करेंगे और रूट अच्छे रहेंगे, हेल्दी रहेंगे तो हमारा प्लांट भी अच्छी तरह ग्रो करेगा, हेल्दी ग्रो करेगा। जब भी आप गोड़ाई करते हैं तो एक दिन के लिए ऐसे ही छोड़ देना चाहिए, जिसके कारण वो धूप में अच्छी तरह मिट्टी सूख जाए और उसमें कोई भी फंगस या कीड़ा लग, लगा रहता है तो वो भी धूप में नाश हो जाता है और मिट्टी भी हमारी हेल्दी बनती है। दोस्तों, इसी तरह ये सभी को मैंने ये गोड़ाई कर ली है और पिंचिंग भी सभी प्लांटों को कर दिया है। अब मैं उसमें मैनुअल खाद दूंगी और उसके पत्ते पर ये जो बायो एंजाइमिन बनाया है उसका स्प्रे करूंगी। बायो एंजाइमिन हमारा पेस्टिसाइड और fertilizer दोनों का काम करता है।
जो मैनुअल खाद मैंने बनाया है वो गोबर के उपले को अच्छी तरह क्रश कर दिया है और जो होम मेड fertilizer है वो उसको दोनों को मिक्स करके मैं प्लांट को दूँगी। उसमें मैंने थोड़ी सी हल्दी भी मिलाई है। आप राख का भी यूज़ कर कर सकते हैं। मैं हमेशा घर में बनाया हुआ खाद, पेस्टिसाइड और फंगिसाइड का यूज़ करती हूँ। मैं कभी भी बाज़ार से कोई भी खाद, पेस्टिसाइड, फंगिसाइड लाती नहीं हूँ। जो भी मैं प्लांट के लिए यूज़ करती हूँ, मैं आपके साथ हमेशा शेयर करती रहती हूँ। इसी तरह घर में से जो किचन वेस्ट, गार्डन वेस्ट निकलता है, उसी में से हमारा खाद बन के तैयार हो जाता है। तो आपको कहीं बाज़ार से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और ये ऑर्गेनिक खाद यूज़ करने का एक फ़ायदा और भी होता है, जिसके कारण हमारी मिट्टी बहुत अच्छी पोरस बनती है और उसमें फंगस या कीड़े लगने का चांस भी बहुत कम हो जाता है, क्योंकि हमारा प्लांट हेल्दी ग्रो करता है। उसके कारण उसकी रोग प्रतिकारात्मक शक्ति जो रहती है वो भी बढ़ जाती है। मेरे जो गार्डन है इसमें बहुत कम फंग फंगिसाइड, पेस्टिसाइड का यूज़ करना पड़ता है, क्योंकि मेरे प्लांट ही इतने हेल्दी ग्रो करते हैं कि उसमें कीड़ा और फंगस बहुत रेयर ही लगती है। और ये ऑर्गेनिक fertilizer यूज़ करने से जो मिट्टी की मॉइस्चर रहने की कैपेसिटी है वो भी बढ़ जाती है। हमारे प्लांट में काफ़ी टाइम तक मॉइस्चर बना रहता है। ये मैं बायो एंजाइमिन का स्प्रे कर रही हूँ। और दूसरी एक बात, जब भी हमारे प्लांट में कलियाँ आना शुरू हो जाए तो उसके बाद हमें मैनुअल खाद नहीं देना है। उसके बाद हम लिक्विड fertilizer का यूज़ करेंगे। लिक्विड fertilizer भी हम हमारे किचन में जो सब्जी के छिलके, फ्रूट के छिलके निकलते हैं, उसमें थोड़ा सा गुड़ डाल के पानी में भिगो के रखिए। दो तीन दिन तक उसको फॉर्मेट होने दीजिए। उसके बाद छान के आप वन बाई टेन का रेशियो करके हर वीक में एक बार सभी प्लांटों को देंगे तो आपका प्लांट बहुत अच्छी तरह फ्लावरिंग करेगा और उसमें जो फ्लावर आते हैं वो भी ब्राइट कलर में और बहुत सुंदर कलर में आते हैं।
दोस्तों, इसी तरह आप गार्डनिंग करेंगे तो आपका गार्डन में जो खर्चा होता है वो भी बहुत कम रहता है। मैं तो इसी तरह कटिंग लगाती रहती हूँ। मेरे गार्डन में जो भी बीज बनते रहते हैं और अपने आप कई सारे प्लांट भी निकलते रहते हैं तो उसी से मैं ज़्यादातर प्लांट तैयार कर लेती हूँ। और इतना ऐसा भी ज़रूरी नहीं कि बहुत सारे आपके गार्डन में अलग अलग तरह के फ्लावर हैं वो। आपके पास जो भी फ्लावरिंग प्लांट है या कोई भी इंडोर प्लांट है, उसको भी आप मल्टीप्लाई करके बहुत सारे प्लांट तैयार करके आप गार्डन में रखेंगे तो भी ये बहुत सुंदर दिखता है। मैंने भी इसी तरह बहुत सारे प्लांट तैयार कर ली, करके बना के रखे हैं। ये जो भी गार्डन का कचरा निकलता है उसको मैं इसी तरह बोरी में भर के रख देती हूँ और जो भी बड़े प्लांट रहते हैं उसके नीचे इसी तरह रख देती हूँ। तो जब भी पानी देती हूँ तो उसको मॉइस्चर भी मिलता रहता है। ये मेरा फिफ्टी परसेंट खाद बन के तैयार हो गया है। उसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं, इसके इसी तरह बोरी में भर के आप एक जगह रख दोगे तो अपने आप वो नेचुरल तरीके से खाद बन के तैयार हो जाएगा। हम, हमें कुछ मेहनत भी करनी नहीं पड़ी। ये देखो, ये मेरा खाद बन के तैयार हो गया है। उसमें किचन वेस्ट, गार्डन वेस्ट सभी मैंने मिक्स करके रखा था। अभी थोड़े दिन में मैं उसको अच्छी तरह छान के दूसरे कंटेनर में भर लूँगी। और जब भी मुझे गार्डन में खाद डालने की ज़रूरत पड़ेगी तो उसका
ये मेरे देसी कलांचो के प्लांट है, उसको भी मैंने डिवाइड करके कटिंग लगा के पूरी रो तैयार कर दी है। ये बाउंड्री का भी काम करेगा और जब भी फ्लावरिंग उसमें आएँगे तो बहुत सुंदर दिखेगा। उसमें रेड कलर के फ्लावर आते हैं। ये सभी प्लांटों को मैं अच्छी तरह गोड़ाई कर रही हूँ और कल उसको लिक्विड खाद दे दूँगी। और आज मैं उसके ऊपर बायो एंजाइमिन का स्प्रे कर रही हूँ। ये भी काफ़ी मार्च अप्रैल तक फ्लावरिंग करता है और उसके जो रेड कलर के फ्लावर गुच्छों में आते हैं, जिसके कारण ये बहुत सुंदर दिखता है। दोस्तों, इसी तरह मैं नए नए प्लांट तैयार कर, करती रहती हूँ और जो भी गार्डन में और किचन में जो वेस्ट निकलता है उससे खाद बनाती रहती हूँ। तो मुझे बहुत सारे मेरे गार्डन में प्लांट भी तैयार हो जाते हैं और मुझे बाज़ार से कुछ खाद खरीदने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। दोस्तों, मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।